तो आज हम बात करेंगे पंचर पकाने वाले उस मेकेनिक के बारे में जिसका खुद का थोगड़ा हवा बढ़ने वाले पंप से कम नहीं है एक ऐसा पंप जो दोनों तरब से हवा छोड़ता है ये बातें बताई नहीं जाती नजर लग जाती है बैंग बैंग वेब सीरीस की पार असफलता के बाद में और टिक टॉप के क्रिया करम के बाद में एक नए आगाना लेकर आए हैं फेजू आधू फोप्चे में बेट जाओ मन करें तो लेट जाओ और देखते जाओ इस वीडियो को क्योंकि आज हम फेजू बिया कि इत्ती भैंकर तरीका से लेने वाले और चलो यार एक यूटूबर के लिए सब्सक्राइबर से बढ़के और कुछ नहीं होता और आप सब्सक्राइबर हैं तो एक सब्सक्राइब तो बनता है ना यार गाने की शुरुआत होती है समुंदर किनारे एक बीच पे जहां हमारा पंचत पकाने वाला हीरो भोड़े जिसे बालने के इजाजत मांगने के बाहरे इजजत दूटने जा रहा है तो एक दोड़ था जब गानों में लिरिक्स और म्यूजिक दोनों हुआ करते थे लेकिन अब तो सिफ चूतियापा और टिक टॉकर्स नजर आते हैं पिरिक्स के नाम पर जंदा को चार लाइन दे दी जाती है और उन्हें सोचने पर मजबूर कर दिया जाता है कि यह गाना है या फिर गूब तो भाई की सूरत देख रहे हो तुम उपर घोड़े जैसे बाले और नीचे बक्रे जैसे दाड़ी अब इता डेडली कॉंबिनेशन तुमको कहीं और मिलेगा वाह पहली बार में इसकी आखे खुड़ गई है यही वो लॉजिक जिसको लगा कि यह सब के सामने चूतिया बन चुके हैं इनके हिसाब से अगर कोई लड़की किसी लड़के को मुस्कुरा के देख ले तो लड़के को ओयो का रूम बुक कर लेना चाहिए यही तो खुबसूरती हमारे देश की कि फर्स टाइम देखा तुझे लव हो गया सेकेंड टाइम में सब हो गया मानता हूं यह गाना है और इसमें ज्यादा लॉजिक लगाना सही नहीं है लेकिन यार अगर ऐसे चूजो से लड़किया पटने लग गई तो फिर देश की आदियाबादी तो टॉलेट में बैठे बैठे मर जाएगी लड़का अपनी हसरते पूरी करने में सफलता हासिल कर चुका है उसे फॉर्म हाउस पे ले आया है बक्रे जैसी करना उसकी इजालत मांगने का एक तरीका है जिसमें वो बताना चाहता है कि खेल कि खेल में वो पेलना चाहता है वीडियो यहीं तक कि था आपको यह वीडियो पसंद आया हो चैनल को सब्सक्काइब करके बेल आइकान दबा दो ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफेकेशन तुरंत मिल जाए और मैं बहुत सारे वीडियो बनाता रहता हूं तो उस पे